हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट <clears throat> Just For Code. दोस्तों आ गया हूं आप लोग के लिए एक और अमेजिंग चैप्टर लेके। ES6 JavaScript tutorial का है ये, इसी में ये वीडियो जाएगा। आप लोग को इसी प्लेलिस्ट को एक्सेस करना है और एक एक करके पूरा वीडियो देखना, नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। आप शुरुआत से देखिए तभी आपको समझ में आएगा और बहुत ही अच्छी चीज़ें इसमें बताई गई हैं जो कि आपकी हेल्प करेंगी ES6 को रीड करने में, यानी कि ES6 को लर्न करने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। बहुत सारे ES6 के टॉपिक इसमें बताए गए हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे फ्यूचर में, ठीक है। इस प्लेलिस्ट को पूरा ब्राउज करिए, अगर आपको थोड़ा बहुत javascript आता है तभी इसको देखिएगा, अदरवाइज अगर आपको javascript नहीं आती है तो मेरे चैनल पे ये देखिए javascript पढ़ाया गया है, या मेरा प्रीमियम क्लास है वो प्राइवेट वीडियो हो, उसको भी परचेज कर सकते हैं आप, ठीक है। तो चलिए ज़रा देखते हैं कि आज हमें क्या पढ़ना है। ये देखिए मैंने टॉपिक डिफाइन कर दिया, ARRAY फंक्शन पढ़ना है, FILL फंक्शन पढ़ना है, FROM फंक्शन पढ़ना है, KEYS पढ़ना है और PUSH फंक्शन पढ़ना है। तो KEYS भी एक फंक्शन है, देखिए यहाँ पर गलती से कॉमा इधर लग गया है, PUSH फंक्शन भी पढ़ना है, ठीक है। तो इसको मैं ठीक कर देता हूँ। सबसे पहले अपने project में यानी कि अपने VS Code में आ जाएंगे, एक जो है फाइल बना लेंगे। इस तरीके से मैंने नॉर्मल फाइल बनाया है html का। ये देखिए सबसे पहले इस, इस स्क्रिप्ट को इंस्टॉल करेंगे इस तरीके से, यानी कि स्क्रिप्ट को इनेबल कर लेंगे। उसके बाद देखिए ARRAY फंक्शन, अगर हम कंसोल डॉट लॉग में देखिए इस तरीके से ARRAY फंक्शन के लिए, ARRAY फंक्शन क्यों होता है, ARRAY फंक्शन से आप ARRAY बना सकते हैं। यानी कि अगर आपने बेसिकली javascript में क्या होता है, एक ARRAY नाम का क्लास होता है, उसका आपको बस इंस्टेंस क्रिएट करना है, यानी कि ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है और उसमें क्या कर सकते हैं, आप ARRAY बना सकते हैं। कैसे, देखिए मैंने ARRAY का एक इंस्टेंस क्रिएट किया और इसमें हमने लेंथ डिफाइन कर दिया 15। अगर आपने लेंथ डिफाइन किया 15 तो इस ARRAY का क्या लेंथ बन जाएगा, यानी कि ARRAY फंक्शन को कॉल किया आपने, यानी कि इसको बोलेंगे आपने कोई फंक्शन नहीं, ये बेसिकली एक ARRAY है जो कि ARRAY क्लास होता है, javascript में क्लास होता है, उसी का आपने इंस्टेंस क्रिएट किया है। उसमें लेंथ आपने ये जो 15 हमने लिखा है ये लेंथ होगा, ARRAY का लेंथ होगा, ठीक है। तो इसको जरा ओपन करके रिलोड करते हैं, देखते हैं कंसोल में क्या आता है। देखिए इंस्पेक्ट करके देखेंगे कंसोल में तो ARRAY का लेंथ आ जाएगा। ये देखिए ना, इसका लेंथ क्या है 15, ठीक है। तो अब इसको आप क्या करेंगे, एक, एक वेरिएबल में रखिए और इसमें डेटा भी इंसर्ट कर सकते हैं आप। कैसे, एक कांस्टेंट मैंने बनाया ARR के नाम से, इसको मैंने एक वेरिएबल में रखा। अगर आपको डेटा इंसर्ट करना है इसके अंदर, यानी कि इसके अंदर डेटा इंसर्ट करना है, तो इस तरीके से ARR का जीरो इंडेक्स एक्सेस करेंगे और उस पर डेटा इंसर्ट कर देंगे। जैसे मैंने यहाँ पर आ, मैंने यहाँ पर लिख दिया 1। इसी तरीके से मैं चाहूँ तो और भी अलग अलग इंडेक्स पे डेटा इंसर्ट कर दूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर 1 इंडेक्स को एक्सेस किया और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 2। इसके बाद मैं यहाँ पर 2 इंडेक्स को एक्सेस करता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ 3। यहाँ पर मैं 4 इंडेक्स को एक्सेस करता हूँ इस तरीके से, और यहाँ पर मैं 5 लिख देता हूँ, 4 लिख देता हूँ, 5 लिख देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर 3 इंडेक्स एक्सेस होगा, थर्ड इंडेक्स, और यहाँ पर मैंने पेस्ट किया। उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, हम 4 इंडेक्स का यूज करेंगे और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Just For Code, ठीक है, Just For। अभी मैं आपको समझाता हूँ Just For Code, ये मैंने लिखा। तो अभी इससे क्या होगा, आपने क्या किया, इंडेक्सिंग नंबर क्रिएट करके डेटा उसमें इंसर्ट किया, यानी कि इसी ARRAY के अंदर आपने इंसर्ट किया है। रिलोड करके जरा टेस्टिंग करिए। अच्छा, कंसोल डॉट लॉग में हम पास कर देंगे जरा ARRAY को, यानी कि जो ARRAY है हमारा इसको कंसोल कर देंगे। तो यहाँ पर आइए जरा कंसोल डॉट लॉग करिए इस तरीके से, और यहाँ पर ARRAY को पास कर दिए, यानी कि जो ARR है उसको पास करेंगे। तो डेटा इसमें कैसे इंसर्ट होगा, देखिए इसमें इसकी लेंथ क्या थी अभी 15 थी। रिलोड करिए जरा, सिर्फ 5 जगह पे डेटा स्टोर होगा। देखिए पाँच जीरो से लेकर के 5 जगह पर स्टोर हुआ, लेकिन लेंथ अभी भी 15 है इसका।
तो जब आप इस तरीके से डेटा इंसर्ट करते हैं, यानी कि इस तरीके से आप जब डेटा इंसर्ट करते हैं तो जो मतलब ARRAY का जो लेंथ होगा वो तो फिफ्टीन ही रहेगा, तो इसमें वेस्टेज आपका एक्सचेंज जाएगा। इसलिए आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर, या तो आप क्या करिए, सिर्फ आप जो है ARRAY बनाइए, यहाँ पर कोई भी लेंथ मत दीजिए। तो इससे क्या होगा, अलग अलग इंडेक्स पे डेटा जाएगा और जितना आप डेटा इंसर्ट करेंगे उतना ही आपका जो है मेमोरी कंजप्ट होगा, यानी कि मेमोरी यूज होगा। देखिए अभी यहाँ पर दस जगह पड़ा हुआ है, यानी कि फिफ्टीन इसकी लेंथ थी, आपने यहाँ पर वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया था, यानी कि आपने यहाँ पर वैल्यू डाल दिया था फिफ्टीन, जिसकी वजह से क्या होता है ARRAY का जो लेंथ था वो फिफ्टीन बन गया था। तो फिफ्टीन तो ऐसे अगर आपने सिर्फ दस ही जगह पे डेटा इंसर्ट किया है तो क्या होगा, पाँच डेटा यानी कि पाँच जगह आपका अभी भी एम्प्टी पड़ा रहेगा। इसलिए क्या करेंगे, यहाँ पर आप या तो कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर मत करिए, या तो आपको इस तरह से कोई कंडीशन लगाना है कि दस से ज़्यादा वैल्यू नहीं जाना चाहिए, तब यहाँ पर आप जो है मतलब वैल्यू इनपुट करेंगे, यानी कि कोई नंबर दे देंगे, ठीक है। रिलोड करेंगे तो देखिए अभी पाँच जगह पे डेटा इंसर्ट होगा और ARRAY का जो लेंथ होगा वो फाइव ही होगा। ये देखिए ना, ARRAY का लेंथ क्या है, फाइव है। तो आपका सिचुएशन के ऊपर होता है, कई कई बार हमें यहाँ पर दस डेटा इंसर्ट करना होता है तो दस लिखेंगे, और कई कई बार हमें देखिए क्या करना पड़ता है, एक ARRAY बनाना होता है, उसके अंदर हमें सेम डेटा यानी कि दसों जगह पे सेम डेटा FILL करना है। तो या तो आप दसों जगह का इंडेक्सिंग नंबर यूज करिए और यहाँ पर सेम डेटा FILL करिए। कैसे, जैसे यहाँ पर भी मैंने वन करना है, यहाँ पर भी वन करना है, यहाँ पर भी वन करना है, इस तरीके से, और यहाँ पर भी मुझे वन करना है और यहाँ पर भी मुझे वन ही करना है, यानी कि हमें सभी इंडेक्स पे वन ही चाहिए, ARRAY के सभी इंडेक्स पे। अभी क्या होगा, आपने ऐसे मैनुअली यहाँ से जाके वन वन लिखा इस तरीके से, तो इसके लिए ARRAY एक फंक्शन देता है आपको, यानी कि FILL नाम का फंक्शन देता है। अगर आप उसको यूज करते हैं और मल्टीपल जगह पे अगर आपको सेम डेटा इंसर्ट करना है, यानी कि दस है इसका लेंथ और दसों जगह पे आप चाह रहे हो कि सेम डेटा इंसर्ट हो जाए, तो FILL नाम का फंक्शन कॉल करेंगे, FILL नाम का फंक्शन कॉल करेंगे। तो इसी के लिए आप यहाँ पर FILL नाम का फंक्शन कॉल करिए और यहाँ पर आप कुछ भी स्टोर कर दिया, मैंने वन स्टोर कर दिया, तो इससे क्या होगा कि ARRAY के सभी इंडेक्स पे वन वन स्टोर हो जाएगा। देखिए दसों जगह पे वन स्टोर हो जाएगा। तो ऐसा सिचुएशन के ऊपर होता है, अगर आपको ARRAY का लेंथ टेन चाहिए और उसमें डेटा स्टोर करना है कुछ भी, यानी कि सेम डेटा स्टोर करना है या Just For Code स्टोर करना है, तो या उसके लिए क्या अप्लाई करेंगे हम, FILL फंक्शन अप्लाई करेंगे। तो ये क्या करेगा, <clears throat> दसों जगह पे Just For Code स्टोर कर देगा। तो ऐसा सिचुएशन के ऊपर होता है, कई कई बार हमें करना पड़ता है, तो ये फंक्शन अभी आपको याद होना चाहिए, यानी कि पता होना चाहिए, ठीक। यहाँ पर क्लियर है इसी, तो FILL फंक्शन अप्लाई करेंगे ARRAY के लिए। अब जरूरी नहीं कि यहाँ पर जो है, अब देखिए अभी क्या होगा, अगर आपने यहाँ पर कोई भी लेंथ नहीं दिया और FILL फंक्शन आप अप्लाई कर रहे हैं, रिलोड करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर देखिए ARRAY एम्प्टी होगा। जब यहाँ पर फुल लेंथ यानी कि जब आप यहाँ पर लेंथ देंगे तभी ये FILL फंक्शन अप्लाई करना है, यानी कि आपने लेंथ दिया, चाहे फाइव दीजिए या टेन दीजिए, किसी को भी दीजिए, फाइव देंगे तो FILL फंक्शन अप्लाई करेंगे। यहाँ पर रिलोड करिए जरा इस तरीके से, तो पांच जगह पे आपका Just For Code जाएगा। लेकिन अगर आपने लेंथ नहीं दिया है ARRAY का तो ये FILL फंक्शन अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है। अब अगर आपने लेंथ नहीं दिया है तो आप डेटा कैसे इंसर्ट करेंगे, डेटा कैसे इंसर्ट करेंगे अगर आपने लेंथ नहीं दिया तो यहाँ पर आप इंडेक्सिंग नंबर फॉलो करिए, यानी कि इस तरीके से लिखिए जरा ए आर आर का जीरो इंडेक्स और इस पर डेटा इंसर्ट कर दिया। इस तरीके से मैंने लिख दिया Just For Code, ठीक है, मैंने Just For Code इस तरीके से लिख दिया।
तो आपको जब भी इंडेक्सिंग नंबर फॉलो करना है और सेम डेटा स्टोर करना है तो FIL फंक्शन यूज़ करेंगे, अदरवाइज आप ऐसे ARRAY क्रिएट कर सकते हैं। रिलोड करेंगे तो देखिए हमारा जो है अच्छा कुछ नहीं है क्योंकि हमने कंसोल ही नहीं किया है। तो जरा कंसोल डॉट लॉग में ए आर आर को पास करिए जरा, इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ ए आर आर पास कर दिया। अब क्या होगा, रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो हमारा ARRAY आ जाएगा। ये देखिए ना, ये देखिए Just For Code आ गया। अब अगर आपके मन में क्वेश्चन होगा कि हम इस तरीके से भी ARRAY बना सकते हैं, यानी कि ये वाला ARRAY भी बना सकते हैं हम इस तरीके से एम्प्टी ARRAY, तो ये भी बना सकते हैं। इसके जीरो इंडेक्स पे भी आपका जो है कंसोल डॉट लॉग करेंगे तो देखिए डेटा चला जाएगा Just For Code. तो आप चाहे उस तरीके से ARRAY बनाइए या इस तरीके से ARRAY बनाइए, कोई इशू नहीं है, दोनों ही सही है। बट यहाँ पर आप लेंथ नहीं दे पाएंगे। जैसे आपको लेंथ देना होगा तो आप लेंथ नहीं दे पाएंगे, इसका जो है आ, कोई भी लेंथ नहीं डिफाइन कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने ARRAY कांस्टेंट बनाया यानी कि ARRAY का इंस्टेंस क्रिएट किया है तो यहाँ पर आप लेंथ दे सकते हो, यानी कि मैक्सिमम कितना लेंथ होना चाहिए इस ARRAY का, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर लेंथ दे सकते हो। क्लियर है चीज? चलिए आगे काम करते हैं। तो आगे आपका एक और फंक्शन है, PUSH फंक्शन है। तो जैसे आपको मल्टीपल जगह पे डेटा इंसर्ट करना है तो यहाँ पर क्या करेंगे, जीरो लिखेंगे, वन लिखेंगे, इस तरीके से ना, यानी कि मल्टीपल जगह पर अगर हमें डेटा इंसर्ट करना है तो जीरो वन इस तरीके से लिखते जाएंगे और डेटा हमारा इंसर्ट होता जाएगा। वन लिखेंगे, फिर टू लिखेंगे, फिर थ्री लिखेंगे, इस तरीके से फिर फोर लिखेंगे, है ना, इस तरीके से डेटा लिखेंगे तो हमारा जो डेटा है वो इंसर्ट होता हुआ चला जाएगा। तो इससे क्या प्रॉब्लम होगी, कई कई बार आपको इंडेक्सिंग नंबर लिखने में प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि अगर आपको सेम डेटा ही इंसर्ट करना है या मल्टीपल डेटा अलग अलग डेटा इंसर्ट करना है, यानी कि यहाँ पर कुछ और इंसर्ट करना है, यहाँ पर कुछ और इंसर्ट करना है, ठीक है, तो इंडेक्सिंग नंबर आपको फॉलो करना पड़ा है। देखिए इंडेक्सिंग नंबर अगर आपने फॉलो नहीं किया तो इंसर्ट नहीं होगा। तो इंडेक्सिंग नंबर का अगर आपको झंझट नहीं चाहिए तो क्या कर सकते हैं आप, PUSH फंक्शन को अप्लाई कर सकते हैं। कैसे, बस ARRAY के लिए आप PUSH फंक्शन अप्लाई करिए, ARRAY डॉट PUSH इस तरह से अप्लाई करिए और यहाँ पर जो भी लिखना है लिख दीजिए। इसको आप कितनी बार भी कॉपी पेस्ट करिए, आपको इंडेक्सिंग नंबर का कोई भी झंझट फॉलो करने की जरूरत नहीं है। ये देखिए जितने बार लिखना है उतना बार PUSH लिखिए, उतना बार ये PUSH कर देगा, रिलोड करेंगे इस तरीके से। तो ये PUSH फंक्शन बहुत ज़्यादा यूज होता है, यानी कि ARRAY के अंदर जब भी डेटा इंसर्ट करना होता है तो लगभग हम लोग PUSH ही फंक्शन का यूज करते हैं डेटा इंसर्ट करने के लिए। ये देखिए ना, तो आपको इंडेक्सिंग नंबर नहीं फॉलो करना पड़ेगा। जब आप PUSH फंक्शन अप्लाई करेंगे तो ये क्या करेगा, ARRAY के अलग अलग इंडेक्स पे डेटा ऑटोमेटिक इंसर्ट कर देगा। ये देखिए है ना, क्लियर है जी। चलिए आगे काम करते हैं जरा। अब देखिए जरा क्या होगा, आप सपोज करो यानी कि एक ARRAY आप, आपको ऐसा बनाना है जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा, मुझे जस्ट FROM FROM का मैं आपको यूज बताता हूँ। ARRAY के लिए हम FROM फंक्शन अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि ARRAY के लिए हम कौन सा फंक्शन अप्लाई करने जा रहे हैं अब, FROM फंक्शन, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे मैंने यहाँ पर FROM को अप्लाई किया इस तरीके से, और यहाँ पर अगर आपने लिख दिया just for code, just for code इस तरीके से मैंने लिखा तो क्या होगा, अच्छा ये जो ARRAY फंक्शन ये जो FROM है इसके लिए ARRAY के लिए नहीं अप्लाई करेंगे, ठीक है। आपको सिर्फ ARRAY लिखना है इस तरीके से, यानी कि सिर्फ ARRAY लिखना है, ARRAY का इंस्टेंस नहीं क्रिएट करना है, ARRAY डॉट FROM लिखना है इस तरीके से, ठीक है। Just For Code मैंने लिखा तो ये क्या करेगा, एक ARRAY ऐसा बनाएगा जिसमें जे अलग होगा, यू अलग होगा, यानी कि Just For Code लिख देगा अलग अलग इंडेक्स पे। रिलोड करिए जरा, ये देखिए मैंने रिलोड किया और कंसोल नहीं किया शायद मैंने, तो हाँ कंसोल कर देंगे जरा।
कंसोल डॉट लॉग का यूज करिए इस तरीके से और ए आर आर को प्रिंट कर दीजिए। अभी क्या होगा, रिलोड करेंगे जरा, ये देखिए ना, यानी कि जितना भी डेटा था वो सब अलग अलग इंडेक्स पे स्टोर हो गया। तो किसी भी अगर कोई भी ऐसा आपका जो है स्ट्रिंग है उसको अलग अलग इंडेक्स में इंसर्ट करना है तो ARRAY के लिए, यानी कि सिर्फ आपको ARRAY लिखना है, फंक्शन ब्रैकेट नहीं लगाना है, सिर्फ ARRAY लिखना है इस तरीके से, और FROM फंक्शन को अप्लाई करना है इस तरीके से, और Just For Code जो भी डेटा लिखना है वो लिख देंगे। तो ये क्या करेगा, अलग अलग, यानी कि जे को अलग इंडेक्स पे, यू को अलग इंडेक्स पे, एस को अलग इंडेक्स पे, टी को अलग इंडेक्स पे, यहाँ तक कि ये जो कैरेक्टर है आपका बीच में स्पेस वाला, इसको भी अलग इंडेक्स पे ये स्टोर कर देगा। देखिए जरा सब कुछ स्टोर हुआ है, यहाँ पर कैरेक्टर स्टोर हुआ है, देखिए एट नंबर पे, यहाँ पर भी कैरेक्टर आपका स्टोर हुआ है। तो जब भी आपका ऐसा सिचुएशन होगा तो बेसिकली ये स्प्लिट की तरह काम करता है, यानी कि स्प्लिट हमने पढ़ा होगा JavaScript में, उसी की तरह ये काम करता है FROM फंक्शन, ठीक है। तो ARRAY के लिए हम लोग स्प्लिट अप्लाई करते हैं, यानी कि किसी भी स्ट्रिंग के लिए हम स्प्लिट अगर अप्लाई कर दें तो अलग अलग इंडेक्स पे चला जाता है, ठीक है। उसी तरीके से अगर आपको कोई भी ऐसा स्ट्रिंग है जो कि मतलब ARRAY के अलग अलग इंडेक्स पे डालना है तो उसके लिए FROM फंक्शन अप्लाई करेंगे, ठीक है। क्लियर है चीज़। इसी तरीके से आपका KEYS होता है, यानी कि KEYS नाम का होता है, तो उसको कैसे अप्लाई करते हैं, जैसे सपोज करो हमारा एक ARRAY है, यानी कि एक ARRAY मैं बना लेता हूँ जरा इसके अंदर, यहाँ पर इस ARRAY का मैंने सिंबल दिया और इंटर कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं कुछ भी डेटा इंसर्ट कर देता हूँ, वन नहीं वन नहीं स्टोर करूँगा मैं, कोई स्ट्रिंग डेटा मैंने इस से कॉपी पेस्ट करूँगा, इसको मैं कॉमा दिया और यहाँ पर मैंने इसको कॉपी पेस्ट कर लिया चार पाँच बार। और इसके लिए KEYS, KEYS का मतलब क्या हुआ, इसका इंडेक्सिंग नंबर आपको चाहिए तो KEYS अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करेंगे, ARRAY के लिए डॉट KEYS, इससे डिफाइन करेंगे आप तो आपको KEYS मिल जाएगा। KEYS का मतलब ऐसे डायरेक्ट नहीं मिल जाएगा, इसके लिए हमें लूप लूप चलाना पड़ेगा। तो एक कांस्टेंट बनाएंगे जरा, यानी कि एक कांस्टेंट बना लीजिए जरा KEYS के नाम से। मैंने KEYS के नाम से इस तरीके से कांस्टेंट बनाया और यहाँ पर मैं अगर KEYS को कंसोल डॉट लॉग करूँ तो देखिए क्या आएगा। अभी आपको ऐसे डायरेक्ट KEYS नहीं मिल जाएगा, तो इसका मतलब ज़्यादा बेनिफिशियल ऐसे है नहीं ये, यानी कि ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है। देखिए ARRAY का <clears throat> इंटरेटर आ रहा है, इसका मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इसके लिए लूप चलाना पड़ेगा। अगर आपको KEYS चाहिए तो लूप चलिए जरा, तो एक फॉर लूप यहाँ पर डिक्लेयर कर लीजिए इस तरीके से फॉर, और यहाँ पर जो है क्या करिए, ब्रेकर लगाइए, लेट डिक्लेयर करिए लेट इस तरीके से, और लेट एक KEYS, और यहाँ पर ऑफ कीवर्ड का यूज कर लीजिए, यानी कि ऑफ कीवर्ड का यूज कर लीजिए इस तरीके से। और यहाँ पर क्या करिए आप, मतलब किसके लिए लूप चलाना है वो डिफाइन कर दिए, तो मुझे ARRAY के लिए लूप चलाना है, इसलिए यहाँ पर ARRAY लिखेंगे सिर्फ इस तरीके से, और बॉडी बनाएंगे, यानी कि इसका बॉडी बनाएंगे, और ये जो कंसोल डॉट लॉग है इसको ऊपर कर देंगे इस तरीके से। और यहाँ पर क्या पास करेंगे हम, ये जो की है यहाँ पर की लिख दीजिए जरा, यानी कि इसको जो है की कर दीजिए, इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पर की कर दूंगा इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये देखिए, तो यहाँ पर अभी आपका की प्रिंट होएगा, यानी कि जो इंडेक्सिंग नंबर है वो प्रिंट हो जाएगा। रिलोड करिए जरा। अच्छा, यहाँ पर डेटा प्रिंट होगा एट टाइम, सेम डेटा है, लेकिन अगर आपको KEYS प्रिंट करना है तो देखिए आप यहाँ पर इस तरह से लिखेंगे लेट KEYS, इस तरीके से KEYS नाम का एक वेरिएबल बनाएंगे जरा, और यहाँ पर क्या करेंगे, ARRAY के अंदर से KEYS को रीड कर लेंगे, यानी कि KEYS इस तरीके से रीड करेंगे, KEYS फंक्शन को अप्लाई करेंगे ARRAY के लिए, और इस KEYS के लिए लूप चलाएंगे, यानी कि जो KEYS आया इसके लिए लूप चलाएंगे, ठीक है। यहाँ पर KEYS लिखेंगे, पहले तो आपको क्या करना है, ARRAY के लिए KEYS फंक्शन अप्लाई करना है, उसके बाद इस KEYS के लिए लूप चलाएंगे तो आपका जो KEYS होगा यानी कि जो इंडेक्सिंग नंबर है वो प्रिंट हो जाएगा। रिलोड करिए जरा टेस्टिंग करने के लिए, ये देखिए यहाँ पर सारा इंडेक्सिंग नंबर प्रिंट हुआ। तो ये ज़्यादा यूजफुल नहीं है, है ना। तो कई कई बार हो सकता है हमें यूज, मेरे यूज में आ जाए, या हो सकता है बना है भाई तो यूज होगा कहीं ना कहीं। मेरे ख्याल से तो ज़्यादा उतना यूजफुल है नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं किसी ना किसी सिचुएशन में ये ज़रूर यूज़ करना पड़ेगा। तो KEYS को इस तरह से अप्लाई करेंगे, यानी कि ARRAY के लिए हमने KEYS अप्लाई किया और यहाँ पर हमने उसके लिए लूप चलाना पड़ेगा, तभी हम इंडेक्सिंग नंबर को पा पाएंगे, ठीक है। I hope आपको क्लियर होगा ये चीज़। अगर कुछ भी इशू हुआ है इसमें समझने में, दो तीन फंक्शन इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे FILL हो गया, FROM हो गया, है ना, और PUSH हो गया, ठीक है। इनका बहुत ज़्यादा यूज होता है, तो आप इनको ज़रा समझ लीजिए, ठीक है। और अगर आपको मतलब लेंथ डिफाइन करना ARRAY का पहले से ही, तो ARRAY फंक्शन का यानी कि ARRAY का इंस्टेंस क्रिएट करेंगे, उसमें लेंथ दे देंगे, कुछ भी नंबर दे देंगे, ठीक है। I hope clear होगा। अगर कुछ इशू है तो जरूर पूछिए, कमेंट करिए, हेल्प कर दीजिएगा। Thanks for enjoying the education of Just For Code. See you soon.